नमस्कार दोस्तों, हरितालिका तीज का व्रत जो है माताएं बहनें रखती हैं और ये बहुत ही खास है। लेकिन इस व्रत को रखते हुए कुछ बहुत ज़रूरी नियम हैं जिनका अगर ध्यान नहीं रखा तो फ़ायदे कम होते हैं या नहीं होते हैं। और साथ ही साथ 2023 में हरितालिका तीज का व्रत कब है और क्या ऐसी बात है जिसको भूल करके भी नहीं करना है और आपको क्या करना है, ये सारी बातें इस वीडियो में बताएंगे। सुहागन स्त्रियां करती हैं इस व्रत को। इस व्रत को बहुत खास माना जाता है, बहुत ही कठिन व्रत है ये, यानी कि हरितालिका का जो व्रत है ये भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। तीज का व्रत इसे कहते हैं। बहुत ही शुभ और पावन व्रत है। वीडियो में अंत तक बने रहिए, आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि ये क्यों खास है, कब करना है और क्या गलतियां नहीं करनी है और क्या करना है इसकी पूजा विधि में खास। बहुत ही पावन व्रत है, तो एक बार प्रेम से बोलिए ओम नमः शिवाय। नमस्कार, आप देख रहे हैं जीवन जीने की कला स्पिरिचुअल चैनल। दोस्तों, इस बार की बात करें तो हरितालिका तीज का बहुत विशेष महत्व है क्योंकि सोमवार के दिन पड़ रहा है। जी हाँ, हरितालिका तीज का व्रत जो है 18 सितंबर 2023 को, तो एक तो भगवान शिव का व्रत उपवास, ऊपर से सोमवार का दिन तो बहुत ही खास हो जाता है, बहुत ही पुण्यदायक हो जाता है। अगर पति पत्नी के रिश्तों में दरार चल रही है या फिर दिक्कत आ रही है किसी के शादी में, जो कुंवारी कन्याएं हैं या लोग हैं, या फिर किसी की शादी में बाधा आ रही है, रिश्ते सही नहीं चल रहे हैं घर में, तो ये व्रत बहुत ही शुभ और पावन होता है। पति पत्नी को एकत्रित होकर के करना चाहिए, बच्चों को सम्मिलित करके करना चाहिए अगर बच्चे हैं घर में तो, नहीं तो माता पिता को सम्मिलित कीजिए और मिल करके इस त्यौहार को कीजिए। घर में इससे बहुत प्यार बढ़ता है, समृद्धि बढ़ती है और घर में पैसे रुपए की तंगी है, बीमारियों की दिक्कत है तो वो भी दूर होती जाती है। बस इस व्रत को अगर नियम से करते हैं, कुछ गलतियों को नहीं करते हैं तो, तो क्या नियम खास है जिसको ध्यान रखना है ये जान लीजिए। बाकी तो आप जानते ही होंगे कि क्या क्या है। तो एक बार सभी प्रेम से आंख को बंद कीजिए, भगवान शिव का ध्यान कीजिए, भगवान शिव की प्रतिमा को अपने सामने महसूस कीजिए, उनको नमन कीजिए, नमस्ते बोलिए। इसके बाद प्रेम से आगे वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते जाइए। एक बार प्रेम से भगवान शिव का नाम जो है कमेंट में लिख दीजिए। भगवान शिव का नाम जो है बहुत पावन होता है, जब मिले मौका तो ईश्वर का नाम लेते रहना चाहिए। एक बार प्रेम से कमेंट में लिखिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। दोस्तों, हरितालिका तीज के दिन सुबह जल्दी उठ करके स्नान ध्यान करके फ्रेश हो जाइए। सुहागन महिलाएं जो हैं साफ वस्त्र धारण करें, इस बात का ध्यान रखें हमारी माताएं बहनें। इसके बाद शुभ मुहूर्त में दीपक जला करके व्रत का सबसे पहले संकल्प लें। कोई भी व्रत होता है उसमें संकल्प जो है बहुत महत्वपूर्ण होता है कि आप जो है क्या चाहते हैं और क्या-क्या इसके लिए त्याग कर सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी होता है। और इस व्रत को कर रहे हैं तो आपकी आकांक्षा क्या है, पूजा को इसके बाद शुरू कीजिएगा। हरितालिका तीज व्रत के दिन पूजा से पहले भगवान शिव, माता पार्वती और गणेश भगवान की मिट्टी से आपको प्रतिमा बनानी है। जी हाँ, किसकी? तो शिव जी के परिवार की। आपको भगवान गणेश की, माता पार्वती की और भगवान गणेश की ध्यान रखिएगा। आपको प्रतिमा बनानी है मिट्टी की। फिर विधि विधान से पूजा कीजिएगा। इसके बाद व्रत कथा का आप श्रवण जरूर कीजिएगा। जी हाँ, इसकी कथा का श्रवण करना बहुत जरूरी है। इसके बाद अंत में आरती कीजिएगा। इस दिन रात्रि में भजन कीर्तन कीजिएगा। सुबह माता पार्वती को सिंदूर जरूर चढ़ाइएगा और हलवे का भोग लगा करके इसके बाद अपना व्रत खोलिएगा। क्या गलतियां नहीं करनी है अब ये समझ लीजिए। क्या क्या चढ़ाना है आप लोग जानते होंगे, नहीं जानते हैं तो कमेंट करके लिख भेजिए, हम अगले वीडियो में आपको बता देंगे कि क्या क्या इस पूजा में जरूरी होता है। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि आप जानते होंगे। जानते हैं तो कमेंट्स में लिख भेजिए ताकि अन्य लोग जो नहीं जानते हैं उनको पता चल जाए आपके माध्यम से। लेकिन ये आप पर पूर्णतः छोड़ते हैं, ये आपका टास्क है। चलिए, कितना जानते हैं आप, आपको याद भी आ जाएगा इस बहाने। चलिए बात करते हैं कि क्या गलतियां नहीं करनी है। तो इस व्रत के दौरान दिन में बिल्कुल भी मत सोइएगा। दिन में सोना जो है वर्जित होता है। हरितालिका व्रत के दिन पूजा में इस कथा का श्रवण नहीं किया, यानी कि हरतालिका व्रत के कथा का श्रवण नहीं किया, नहीं सुना कथा, तो समझिए ये व्रत पूरा नहीं होगा, क्योंकि व्रत कथा सुनने से व्रत जो है ये पूरा माना जाता है और उसी से इसका पुण्य और फल मिलता है। ऐसा माना जाता है कि जो महिला इस व्रत को एक बार कर लेती है उन्हें क्या करना होगा, तो आजीवन व्रत रखना पड़ता है। यदि आप ऐसा करने में असमर्थ हो जाती हैं तो आपके स्थान पर आपके पति या फिर कोई दूसरी महिला जो है वो रखेंगी। लेकिन एक बार इस व्रत को स्टार्ट किया आपने तो आपको करना ही है हर साल, ये बात ध्यान रख लीजिएगा। समर्थ होगा तभी कीजिएगा। पति के लिए किया जाता है, घर के सुख शांति के लिए किया जाता है। एक बार तो सभी माताओं बहनों को दिल से नमस्ते है, क्योंकि आप माताएं बहनें जो हैं क्या करते हैं, पति की लंबी उम्र के लिए, पति के लिए घर को चलाने के लिए जो धुरी होती हैं वो औरतें ही होती हैं। घर को धुरी जो होती हैं, जो चलाती हैं पूरा, वो सही से मैनेज करके रखती हैं। आजकल का युग ऐसा हो गया कि स्त्रियां जो है पहले तो घर का ही काम करती थीं, अब तो बाहर का भी काम करती हैं और घर का भी काम उन्हीं पर रह गया। सबसे बड़ी बात यह है, बहुत जगह पर घर का काम भी बटा नहीं, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा मेहनत करती हैं हमारी माताएं बहनें। इनको दिल से नमस्ते है जो इतना करती हैं। लेकिन ध्यान रखना है कि आप कर पाएँ तो ही कीजिएगा, नहीं कर पाएँ तो मत कीजिएगा। हरतालिका तीज के दिन आप व्रत कीजिएगा, उपवास मत कीजिएगा, नमस्ते कीजिएगा, भगवान शिव की जो दैनिक पूजा करते हैं वो कर लीजिएगा। बीमारी है तो भी इसका जरूरी नहीं है कि आप संकल्प लें। हरतालिका तीज पर व्रतधारी स्त्रियों को क्रोध करने से बचना चाहिए, क्रोध नहीं करना है आपको।
दूसरों के प्रति द्वेष की भावना नहीं रखना है। साथ ही साथ वाणी पर संयम रखना है, प्रेम भरी भाषा बोलनी है, आपको प्रेम से भरा हुआ भाषा का इस्तेमाल करना है। साथ ही साथ इस दिन पति या दूसरों से वाद विवाद मत कीजिएगा। ऐसी मान्यता है कि ऐसा अगर आप करती हैं तो आपके जीवन में मिठास आने लगता है, आपके रिश्तों में मिठास आने लगता है और प्रेम बढ़ने लगता है और ये प्रेम जो है पति पत्नी के रिश्ते को शुभ बना देता है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। 18 तारीख को है ये त्यौहार, इसको धूमधाम से मनाइएगा और प्रेम से एक बार कमेंट में ओम नमः शिवाय, जय माँ पार्वती जरूर लिखिए। भगवान गणेश प्रथम पूज्य देवता हैं तो ओम गणपतये नमः भी जरूर लिखिएगा। उम्मीद है कि वीडियो बहुत पसंद आई होगी। ऐसी ही नई जानकारीपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी नई जानकारीपूर्ण वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। फिलहाल इस वीडियो से विदा लेते हैं, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। जाते जाते अपना कीमती सुझाव कमेंट्स के माध्यम से जरूर दें। आपके कमेंट्स हमारे लिए बेहद कीमती हैं।